Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि find the smallest number by which the given number must be multiplied so that the product is a perfect square. तो इस नंबर में किस नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा नंबर, जिससे कि ये जो नंबर दिया हुआ है यह perfect square बन जाए, ये आपको फाइंड करना है। तो करना क्या पड़ेगा हमें, हम करेंगे इसका फैक्टराइजेशन और देखेंगे कि इसके फैक्टर्स पेयर में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। यदि पेयर में नहीं आएंगे तो हो सकता है कि कोई एक ऐसा प्राइम फैक्टर मिलेगा या कोई भी ऐसा नंबर मिलेगा जिसका पेयर नहीं बन पाएगा, उसमें नहीं बना रहेगा। तो हम जानते हैं कि जिसका पेयर बनता है वही perfect square होता है। तो यहाँ पर जिसका नहीं बनेगा पेयर, उसी वही स्मॉलेस्ट नंबर होगा जिससे मल्टीप्लाई करके हम जो है उसका पेयर बना सकते हैं, और पेयर बनाने के बाद वो जो नंबर बनेगा पूरा मल्टीप्लाई होने के बाद वो नंबर perfect square हो जाएगा। तो खैर हमें वो केवल फाइंड करना है स्मॉलेस्ट नंबर, वो जो स्मॉलेस्ट नंबर बनेगा जिससे मल्टीप्लाई करना है बस वही फाइंड करना है। हमें मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर बनेगा वो फाइंड नहीं करना। तो चलिए यहाँ पर पहले हम करते हैं फैक्टराइजेशन। फर्स्ट हमारे पास नंबर है टू थ्री एट जीरो फाइव। पहले पहले हम ले जाएंगे फाइव से, क्योंकि इसके यूनिट्स प्लेस पर फाइव है तो फाइव से कैंसिल आउट हो जाएगा। फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री बचेगा थर्टी एट हो जाएगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री बचेगा थर्टी हो जाएगा, और फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव वन जा फाइव। अब ये जो है ऐड करते हैं तो फोर सेवन इलेवन हो जाएगा, ये एटीन हो जाएगा, ठीक है, मतलब कि थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब थ्री से हो जाएगा और नाइन से भी हो जाएगा। तो हम पहले नाइन से ले जाते हैं, ठीक है, क्योंकि जितना ही बड़े नंबर से ले जाएंगे उतना ही जल्दी में हो जाएगा फैक्टराइजेशन। तो ये बिल्कुल आप ध्यान दीजिएगा कि हम इसको नाइन से भी ले जा सकते हैं, तो खैर हम थ्री से ले जाते हैं सिंपली। तो थ्री वन जा थ्री और एक बचेगा सेवनटीन हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और टू बचेगा ट्वेंटी सिक्स एंड थ्री एट जा ट्वेंटी सिक्स एंड टू बचा ट्वेंटी वन हो गया, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब ये थ्री से कट जाएगा फिर से, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ओके, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड थ्री टू जा सिक्स, ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा, क्वेश्चन नंबर टू में हमने सॉल्व किया था इसको फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन को, और उसमें जो है ट्वेंटी थ्री का, ट्वेंटी थ्री से यदि डिवाइड करते हैं फाइव ट्वेंटी नाइन में तो ट्वेंटी थ्री आता है। मीन्स फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन जो है ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर है, तो ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करेंगे इतना मिलेगा, और उसके बाद से ट्वेंटी थ्री से करेंगे यहाँ पर वन मिलेगा। तो ये ध्यान रहे कि यहाँ पर बहुत ज़रूरी है आपको याद रहे स्क्वायर, मतलब फाइव ट्वेंटी नाइन जो है किसका स्क्वायर है वो याद रहेगा तभी यहाँ पर कर पाएंगे, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे और सबसे डिवाइड करते करते रह जाएंगे, टाइम बहुत बर्बाद हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने ये फाइंड कर लिया। तो यहाँ पर देखिए किसका किसका पेयर बन रहा है, तो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री का पेयर बन रहा है, थ्री थ्री का पेयर बन रहा है, फाइव का पेयर नहीं बन रहा है। तो फाइव इज दैट नंबर, क्योंकि इसका पेयर नहीं बन रहा।
तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, इसलिए हम यहाँ लिख सकते हैं two three eight zero five is equal to, अब पहले थ्री का लिखिए, थ्री इंटू थ्री इंटू, फिर फाइव का लिख दीजिए, फाइव अकेले हैं, फिर ट्वेंटी थ्री लिखिए, twenty three into twenty three. यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि थ्री का पेयर बन रहा है और ट्वेंटी थ्री का पेयर बन रहा है, फाइव का पेयर नहीं बन रहा। तो clearly five has no pair in the above factorization. Therefore, therefore 5 is the least number. Least are smallest number, smallest number by which, by which, by which the given number should be multiplied. The given number by which the given number must be multiplied, must be multiplied to get the perfect square. Perfect square means आपका जो आंसर है यहाँ पर केवल फाइव ही है। मतलब फाइव से यदि मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पेयर बन जाएगा, जब पेयर बन जाएगा तो ये जो नंबर बनेगा फाइव से मल्टीप्लाई करने के बाद वही हो जाएगा perfect square. तो बस पूछा है कि स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा होगा जिससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा। तो five is the smallest number और दिस इज योर आंसर। तो ये इतना लिखने की जरूरत नहीं है, मैंने लिख दिया पहले वाले में। अब यहाँ पे सॉल्व करते हैं सेकेंड, तो हम इसको कर देंगे इरेज। आपको ये जब नोट करना होगा तो आप इरेज करने के पहले ही आप वीडियो को पॉज कर दीजिएगा और फिर नोट कर सकते हैं। सेकेंड, यहाँ पर पहले करना पड़ेगा आपको क्या, प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए जीरो है तो फाइव से कट, कट जाएगा यहाँ पर, और जीरो है तो टू से भी कट जाएगा, ठीक है। तो पहले टू से ले आते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन में जा पाएगा तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा, फिफ्टीन जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, वन बचा टेन, टू फाइव जा टेन। अब यहाँ पे फाइव से जाएगा, फाइव वन जा फाइव, टेन हो गया, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ फाइव से फिर से जाएगा यहाँ पर, तो फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी वन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिफ्टीन हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू हंड्रेड फोर्टी थ्री आ गया। अब ये जाएगा आपका थ्री से, ओके, तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री। अब एट्टी वन जाएगा थ्री से, थ्री टू जा सिक्स, टू जा ट्वेंटी वन और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, यहाँ से हो जाएगा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर ये थ्री से जाएगा थ्री बार और थ्री से जाएगा वन बार। मतलब देखिए यहाँ पर पेयर किसका किसका बन रहा है, देखिए ये थ्री का बन रहा है, यहाँ पर थ्री का बन रहा है, ये थ्री का पेयर नहीं बन रहा, इस फाइव का पेयर बन गया, इस टू का पेयर नहीं बन पा रहा। मतलब कि देखिए टू और थ्री का पेयर नहीं बन पा रहा है, तो यही वो स्मॉलेस्ट नंबर होगा। मीन्स टू इंटू थ्री कितना आएगा, सिक्स आएगा। तो six is the smallest number by which we must multiply this number to make it a perfect square number. तो आपका जो आंसर होगा स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा होगा, सिक्स होगा, क्योंकि हमें टू का भी पेयर बनाना पड़ेगा और थ्री का भी पेयर बनाना पड़ेगा। मतलब कि टू इंटू टू करना पड़ेगा और थ्री इंटू थ्री करना पड़ेगा। मतलब कि ये टू और ये जो थ्री है ये कहाँ से आया, सिक्स आया, तो मतलब कि सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी हो पाएगा। तो six is your answer in this case. तो अब चलते हैं नेक्स्ट, इसमें इरेज कर लेते हैं। तो आप नोट करना है तो नोट कर लीजिए, पॉज करके वीडियो। ओके, अब यहाँ पर हमें सॉल्व करना है seven thousand six hundred eighty eight, third वाला पार्ट। ओके, तो seven thousand six hundred eighty eight इसका पहले करेंगे फैक्टराइजेशन। तो देखिए इसको थोड़ा जल्दी करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि हम देखेंगे कि ये फोर से हो जाएगा नहीं डिवाइड, तो फोर से बिल्कुल हो जाएगा क्योंकि इसके लास्ट के जो टू डिजिट्स हैं वो फोर से कट जाएंगे। फोर से ले जाइए डायरेक्ट, फोर वन जा फोर, थ्री बचा थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टू जा एट एंड फोर टू जा एट। यहाँ टू से फिर से चला जाएगा, तो टू से ले जाइए फिर से, तो यहाँ पे हो जाएगा टू नाइन जा एटीन, वन बचा ट्वेल्व हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू वन जा टू, नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन आ गया। अब ये जो नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन है ये थ्री से नहीं कट पाएगा, और ये जो नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन है ये एक्चुअली थर्टी वन का स्क्वायर है। ओके, हमने अच्छा थर्टी वन का स्क्वायर है या सॉरी ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर है एक्चुअली। देखिए यदि हम ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन नाइन जा एट्टी वन का one, eight carry over, nine two जा एटीन, नाइन टू जा एटीन, एटीन एटीन कितना हो जाएगा thirty six, thirty six and eight, thirty six and eight forty four, thirty six and sorry thirty six and eight नहीं, अच्छा ये ये तब नंबर नहीं हो पाएगा, और थर्टी फोर हो जाएगा, फोर्टी वन आएगा, ठीक है, ये ट्वेंटी नाइन का नहीं होगा। तो नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन किसका है perfect square, ये आपको फाइंड करना होगा।
ओके, तो ये नंबर जो है 961 जो है 31 से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर 31 से, यदि हम 31 से ले जाते हैं तो 31 बार में ये चला जाएगा और ये हो जाएगा 31 से 1। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हम लिख सकते हैं 7688 को लिखेंगे हम यहाँ पर फैक्टर के फॉर्म में, तो टू इंटू टू, फोर को लिखेंगे ब्रेक करके टू इंटू टू इंटू ये वाला टू हो गया, मतलब प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में ये हो जाएगा thirty one into thirty one. देखिए इसका पेयर बन रहा है, इसका पेयर बन रहा है, इस दो का पेयर नहीं बन पा रहा। तो इसका मतलब कि इसमें जो स्मॉलेस्ट नंबर होगा जिससे मल्टीप्लाई करके हम इसको perfect square बना सकते हैं वो है टू, क्योंकि दो का पेयर नहीं बन रहा, बन पा रहा, तो इसमें यदि दो से मल्टीप्लाई कर देंगे मतलब यही होगा वो स्मॉलेस्ट नंबर दो, जिससे मल्टीप्लाई करने के बाद ये perfect square बन जाएगा। तो two is your answer in this case. Okay, यदि आपको सोल्यूशन अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you so much, bye.